दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों आज की वीडियो में प्रस्तुत है मध्यकालीन भारत के इतिहास से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों का भाग छः, जिसमें हम मध्यकालीन क्षेत्रीय राज्यों से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। दोस्तों ये वीडियो विशेष रूप से TGT, PGT, LT grade, GIC प्रवक्ता, गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज, उच्चतर शिक्षा केंद्रीय विद्यालय संगठन और NET-JRF इतिहास विषय के लिए बहुत ही उपयोगी तथा महत्वपूर्ण है। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों आज की वीडियो का जो पहला प्रश्न है बहुत ही महत्वपूर्ण है। देखिए, दक्षिण में बहमनी राज्य का संस्थापक कौन था, आपको बताना है। तो सही उत्तर है दोस्तों अलाउद्दीन बहमन। दोस्तों दक्षिण में बहमनी राज्य का संस्थापक अलाउद्दीन बहमन था और हसन गंगू तेरह सौ सैंतालीस ईस्वी में सुल्तान अबुल मुजफ्फर अलाउद्दीन बहमन शाह की उपाधि के साथ गद्दी पर बैठा था और इसी के साथ दक्षिण में पृथक बहमनी राज्य की स्थापना हुई थी। और बहमन शाह ने अपनी राजधानी गुलबर्गा में बनाई थी और इसका राज्याभिषेक इसके गुरु सिराजुद्दीन जुनैदी द्वारा किया गया था। इसने मिस्र में खलीफा से मान्यता प्राप्त की और द्वितीय सिकंदर की उपाधि भी धारण की थी। तो सही उत्तर है दक्षिण में बहमनी राज्य का संस्थापक अलाउद्दीन बहमन था। अगला प्रश्न है दोस्तों, दक्षिण में बहमनी राज्य का संस्थापक तो आप जानते हैं कि दक्षिण में बहमनी राज्य का संस्थापक हसन गंगू या अलाउद्दीन बहमन था और हसन गंगू जो था वो तेरह सौ सैंतालीस में सुल्तान अबुल मुजफ्फर अलाउद्दीन बहमन शाह की उपाधि के साथ गद्दी पर बैठा था। अगला प्रश्न है दोस्तों, बहमनी साम्राज्य की स्थापना के लिए कौन सी परिस्थितियां उत्तरदायी थीं? तो सही उत्तर है अमीराने सादाह द्वारा विद्रोह। ये बहमनी साम्राज्य की स्थापना के लिए उत्तरदायी परिस्थिति थी, क्योंकि दक्कन के अमीराने सादाह के विद्रोह के परिणामस्वरूप मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल के अंतिम दिनों में बहमनी साम्राज्य की स्थापना हुई थी। अगला प्रश्न है दोस्तों, अलाउद्दीन का वास्तविक नाम क्या था? तो आप जानते हैं हसन गंगू। हसन गंगू अलाउद्दीन का वास्तविक नाम था और दक्कन के अमीराने सादाह के विद्रोह के परिणामस्वरूप मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल के अंतिम दिनों में बहमनी साम्राज्य की स्थापना हसन गंगू द्वारा की गई थी। अगला प्रश्न है, अलाउद्दीन हसन बहमन शाह के नाम से कौन जाना जाता है? दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण है, अलाउद्दीन हसन बहमन शाह के नाम से जफर खां को जाना जाता है। अगला प्रश्न है, कौन सा प्रांत बहमनी राज्य में शामिल नहीं था? तो सही उत्तर है दोस्तों दोआब। दोआब जो था वो बहमनी राज्य में शामिल नहीं था, इसे रायचूर दोआब भी कहा जाता है।
और यह कृष्णा तुंगभद्रा नदियों के बीच का क्षेत्र था। इस पर अधिकार को लेकर बहमनी और विजयनगर साम्राज्य के बीच लगातार संघर्ष हुआ था। दोस्तों 23 जनवरी 1565 को विजयनगर और बहमनी के बीच प्रसिद्ध तालीकोटा का युद्ध हुआ था और इस युद्ध में विजयनगर का प्रधानमंत्री राम राय मारा गया और विजयनगर साम्राज्य को तहस नहस कर दिया गया था। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, मलिक अंबर किस राज्य का वजीर था आपको बताना है। तो सही उत्तर मलिक अंबर अहमदनगर का वजीर था। मलिक अंबर अबिसीनिया मूल का दास था और उन्नत करते करते वह अहमदनगर के वजीर के पद पर पहुंच गया था। सोलह सौ एक दो में उसने दक्षिण पूर्वी बरार में मुगल सेना को परास्त करके अपनी धाक जमा दी थी। यद्यपि अकबर ने अहमदनगर पर अधिकार कर लिया था, फिर भी उसकी मृत्यु के पश्चात उसने खोए हुए प्रदेश को छीनकर अहमदनगर को शक्तिशाली राज्य के रूप में बदल दिया था। अगला प्रश्न है दोस्तों, किस दक्षिण मुस्लिम राज्य के अमीरों ने प्रथम बार मराठों को छापामार युद्ध पद्धति के लिए प्रशिक्षित किया था? तो सही उत्तर है अहमदनगर के मलिक अंबर ने। दोस्तों अहमदनगर के मलिक अंबर ने मराठों की सहायता से छापामार युद्ध के लिए एक कुशल सेना तैयार किया था और अंबर ने प्रथम बार मराठों को छापामार युद्ध पद्धति के लिए प्रशिक्षित किया था और ये युद्ध पद्धति कालांतर में मराठों के सफलता का पर्याय बनी थी। अगला प्रश्न है दोस्तों, कश्मीरी कवि कल्हण ने राजतरंगिणी ग्रंथ को किसके शासनकाल में पूरा किया था? तो सही उत्तर है दोस्तों राजा जयसिंह। कश्मीर का इतिहास क्रमबद्ध और व्यवस्थित रूप से मिलता है, इसका श्रेय कल्हण की राजतरंगिणी को जाता है और कल्हण ने राजतरंगिणी को लोहार वंश के शासक जय सिंह के शासनकाल में पूरा किया था। दोस्तों प्रश्न आता है कि कल्हण की राजतरंगिणी में कुल कितने तरंग यानी भाग हैं? तो कुल आठ तरंग हैं कल्हण की राजतरंगिणी में और इसके प्रथम तीन तरंगों में प्राचीन काल के कश्मीर का इतिहास है, चौथे से छठे तरंग में कारकोट और उत्पल वंश का इतिहास है और सातवें और आठवें तरंग में लोहर वंश का इतिहास मिलता है। अगला प्रश्न, सूची एक का सूची दो से सुमेलन कराइए। खान देश, दोस्तों खान देश फारूकी वंश, बरार जो था वो देखिए इमाद शाही, इसके अलावा बीजापुर जो था ये आदिल शाही था, बीजापुर आदिल शाही, गोलकुंडा कुतुब शाही था दोस्तों, और बीदर का जो प्रदेश था वो बरीद शाही। तो सही उत्तर इस आधार पर आपका ऑप्शन बी हो जाएगा, याद रखिएगा ये सही सुमेलन हो जाएगा। अगला प्रश्न भी सुमेलन से संबंधित है, देखिए बीदर, बीदर अमीर अली बरी, बीदर, देखिए अमीर अली बरीद जो है इसका संस्थापक था। अहमदनगर का संस्थापक मलिक अहमद को माना जाता है। बीजापुर का संस्थापक यूसुफ आदिल शाह और गोलकुंडा का संस्थापक कुली कुतुब शाह था।
अगला प्रश्न है दोस्तों, देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण है कि अपने पतन के पश्चात बहमनी साम्राज्य पांच भागों में विभाजित हो गया था, उनमें से कौन एक नहीं था? तो सही उत्तर है खान देश के खान शाही। दोस्तों, शिहाबुद्दीन महमूद शाह के समय बहमनी साम्राज्य के विखंडन की प्रक्रिया हुई और बहमनी राज्य के नाम मात्र के सुल्तान खलीमुल्लाह के पंद्रह सौ अट्ठावन में मृत्यु के बाद बहमनी राज्य पूर्ण रूप से पांच स्वतंत्र राज्यों में विभाजित हो गया था। बीजापुर का आदिल शाही वंश, गोलकुंडा का कुतुब शाही वंश, अहमदनगर का निजाम शाही, बरार का इमाद शाही और बीदर के वरीद शाही वंश। बीदर का संस्थापक कौन था? तो आप जानते हैं अली बरीद जो था ये बीदर का संस्थापक था दोस्तों। अगला प्रश्न देखते हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण है। देखिए दोस्तों, अहमदनगर राज्य का संस्थापक तो आप जानते हैं मलिक अहमद जो था ये अहमदनगर राज्य का संस्थापक था और इसने बहमनी शासक शिहाबुद्दीन महमूद के शासनकाल में चौदह सौ नब्बे में अपनी स्वतंत्रता घोषित करके निजाम शाह की उपाधि के साथ अहमदनगर में निजाम शाही वंश की स्थापना की थी। अगला प्रश्न है, मुस्लिम साम्राज्य गोलकुंडा किस प्राचीन हिंदू साम्राज्य के खंडहरों पर निर्मित हुआ था? तो ये था वारंगल। दोस्तों, गोलकुंडा का मुस्लिम राज्य वारंगल के पुराने हिंदू राज्य के खंडहरों पर स्थापित हुआ था और गोलकुंडा के कुतुब शाही वंश का संस्थापक कुली कुतुब शाह था, जो कि एक तुर्की दास था। अगला प्रश्न है, दुनिया का सबसे बड़ा मकबरा गोल गुंबद किस राज्य में स्थित है? तो सही उत्तर है ये कर्नाटक में स्थित है और मोहम्मद आदिल शाह का मकबरा ये गोल गुंबद के नाम से जाना जाता है और ये कर्नाटक तत्कालीन बीजापुर राज्य में स्थित है। अगला प्रश्न है, बहमनी और विजयनगर साम्राज्य के मध्य शत्रुता से संबंधित कौन सा विवादग्रस्त क्षेत्र था? तो सही उत्तर है दोस्तों रायचूर दोआब। दोस्तों, बहमनी साम्राज्य और विजयनगर साम्राज्य के बीच शत्रुता से संबंधित रायचूर दोआब था और इस पर अधिकार के लिए दोनों वंशों ने लगातार संघर्ष किया था। अगला प्रश्न है दोस्तों, बहमनी साम्राज्य में अफाकी लोग कौन थे? तो सही उत्तर है ईरान, इराक, तुर्की और अरब देशों से आए हुए मुसलमान आप्रवासी बहमनी साम्राज्य में अफाकी कहलाते थे। अगला प्रश्न है, विजयनगर के किस शासक ने अपनी सेना में मुसलमानों को नियुक्त करने की नीति का प्रारंभ किया था? तो ये था देवराय द्वितीय। दोस्तों, देवराय द्वितीय ने अपनी सेना में मुसलमानों को नियुक्त करने का जो है ये नीति प्रारंभ किया था और मुसलमानों को सेना में भर्ती किया गया, उन्हें अपना धर्म मानने की स्वतंत्रता दी गई थी। दोस्तों, देवराय द्वितीय को गजबेटकर की उपाधि मिली हुई थी और इसके दरबार में फारस का राजदूत अब्दुल रज्जाक आया था। देवराय द्वितीय संगम वंश का सबसे महान शासक था। तो देखिए, देवराय द्वितीय के समय में फारस का जो यात्री या राजदूत अब्दुल रज्जाक भारत आया था।
अगला प्रश्न है, कृष्णदेव राय का संबंध किस वंश से था? तो आप जानते हैं कृष्णदेव राय तुलु वंश से संबंधित थे और तुलु वंश विजयनगर का तीसरा राजवंश था। इसकी स्थापना वीर नरसिंह देव ने की थी। अगला प्रश्न है, विजयनगर साम्राज्य के शासक कृष्णदेव राय ने संरक्षण दिया था किसको? तो सही उत्तर है वल्लभाचार्य को। दोस्तों, कृष्णदेव राय ने तत्कालीन दक्षिण भारत, ये इन्होंने सबसे शक्तिशाली साम्राज्य की स्थापना की थी। इनको आंध्र भोज कहा जाता था और इनके दरबार में तेलुगु के आठ विद्वान थे जिन्हें अष्टदिग्गज कहा जाता था और वैष्णव धर्मानुयायी होते हुए भी वो सभी धर्मों का संप्रदाय का सम्मान करता था। वल्लभाचार्य काशी बनारस से शिक्षा पूर्ण करने के बाद कृष्णदेव राय के शासनकाल में विजयनगर चले आए। उनका दर्शन शुद्ध अद्वैतवाद था, वे कृष्ण के उपासक थे और उनका भक्तिवाद पुष्टि मार्ग के नाम से जाना जाता है और वल्लभाचार्य को भी कृष्णदेव राय का संरक्षण प्राप्त था। अगला प्रश्न आसान है, तेलुगु साहित्य के आठ विद्वान अष्ट दिग्गज किसके दरबार में रहते थे? तो सही उत्तर है कृष्णदेव राय। अगला प्रश्न है दोस्तों, देखिए निम्नलिखित में से किस भाषा में विजयनगर के शासक कृष्णदेव राय ने अपने प्रसिद्ध ग्रंथ अमुक्त माल्यद की रचना की थी? तो अमुक्त माल्यद की रचना कृष्णदेव राय ने तेलुगु भाषा में की थी। अगला प्रश्न बहुत सा, बहुत ही आसान है, कृष्णदेव राय के दरबार में अष्ट दिग्गज कौन होते थे? तो दोस्तों ये आठ तेलुगु कवियों की सभा थी अष्ट दिग्गज। और अष्ट दिग्गज कौन थे? आठ तेलुगु कवि जो हैं वो अष्ट दिग्गज होते थे। अगला प्रश्न आपको बताना है कि विजयनगर के कृष्णदेव राय का राजकवि कौन था? तो विजयदेव नगर, विजयनगर के कृष्णदेव राय का राय कवि अल्लसनी पेदन्ना था। याद रखिएगा, अल्लसनी पेदन्ना ये विजयनगर के कृष्णदेव राय का राजकवि था और इसे आंध्र कविता का पितामह भी कहा जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, अमुक्त माल्यद पुस्तक किस विषय से संबंधित है? तो सही उत्तर है कृष्णदेव राय की सैनिक और नागरिक प्रशासन क्षमता। नागरिक और सैनिक प्रशासन क्षमता से संबंधित है तेलुगु ग्रंथ अमुक्त माल्यद, जिसकी रचना कृष्णदेव राय ने की थी। अगला प्रश्न है दोस्तों, विजयनगर का प्रसिद्ध हजारा मंदिर किसके शासनकाल में निर्मित कराया गया था? तो सही उत्तर है कृष्णदेव राय। दोस्तों, विजयनगर का प्रसिद्ध हजारा मंदिर कृष्णदेव राय के शासनकाल में बनवाया था और विट्ठल स्वामी मंदिर का निर्माण भी इन्होंने करवाया था। अगला प्रश्न है, विजयनगर साम्राज्य में कुडी शब्द का प्रयोग किसके लिए किया जाता था? तो सही उत्तर है निम्न कृषक मजदूर के बदली में कुडी शब्द का प्रयोग किया जाता था और विजयनगर साम्राज्य में खेती में लगे कृषक मजदूरों को कुडी कहा जाता था।
अगला प्रश्न है दोस्तों, देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण, आयंगर कौन होते थे? तो सही उत्तर है आयंगर बारह अधिकारियों का समूह होता था जो विजयनगर साम्राज्य में गांवों का प्रशासन देखता था। गांव के प्रशासन देखने वालों को आयंगर कहा जाता था। ये बारह अधिकारियों का समूह था। दोस्तों, आयंगरों के पद आनुवांशिक होते थे और भूमि की बिक्री और करों आदि का निर्धारण इन्हीं की अनुमति से हो सकता था। अगला प्रश्न है, विजयनगर साम्राज्य में बारह अधिकारियों का वह समूह जो गांव के कार्यों को देखता था उसको क्या कहा जाता था? तो सही उत्तर है आयंगर। आयंगर कौन होता था विजयनगर साम्राज्य में? तो सही उत्तर है दोस्तों स्थानीय प्रशासक होता था जो गांव के प्रशासन की जिम्मेदारी देखता था। विजयनगर साम्राज्य का संस्थापक कौन था? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो सही उत्तर है दोस्तों विजयनगर साम्राज्य का संस्थापक हरिहर और बुक्का थे और 1336 ईस्वी में इन्होंने हरिहर और बुक्का ने विजयनगर साम्राज्य की स्थापना की थी। उनके पिता संगम के नाम पर उनका वंश संगम वंश कहलाया था और हरिहर और बुक्का काम्पिली राज्य में मंत्री थे। मोहम्मद तुगलक ने जब काम्पिली को विजित किया तब हरिहर और बुक्का को बंदी बना लिया गया। उन्होंने इस्लाम धर्म स्वीकार कर लिया और बाद में उन्हें दक्षिण के विद्रोह को शांत करने के लिए भेजा गया। वे उस कार्य में सफल नहीं हुए और अंत में एक संत विद्यारण्य के प्रभाव में आकर पुनः हिंदू बन गए थे और विजयनगर साम्राज्य की स्थापना हरिहर और बुक्का ने किया था। अगला प्रश्न है, विजयनगर राज्य की स्थापना किसने की? तो आप जानते हैं हरिहर और बुक्का ने। ये प्रश्न कई बार पूछा गया है, तो सन याद रखिएगा कि 1336 में दक्षिण भारत में विजयनगर साम्राज्य की स्थापना किसके द्वारा की गई? तो सही उत्तर है हरिहर और बुक्का के द्वारा। दोस्तों विजयनगर किस नदी के तट पर स्थित था? तो सही उत्तर है विजयनगर दोस्तों देखिए तुंगभद्रा नदी के तट पर स्थित था। सही उत्तर हो जाएगा आपका विजयनगर तुंगभद्रा नदी के तट पर स्थित था। तो सही उत्तर है दोस्तों देखिए कि ये तुंगभद्रा नदी के तट पर स्थित था। सही उत्तर आपका हो जाएगा कि देखिए ऑप्शन सी तुंगभद्रा नदी। अगला प्रश्न है विजयनगर किस नदी के तट पर था? तो ये तुंगभद्रा नदी के तट पर। और अगला प्रश्न है कि विजयनगर राजवंश की राजधानी हम्पी किस नदी के तट पर स्थित थी? तो इसका भी उत्तर तुंगभद्रा ही होगा, क्योंकि विजयनगर जो है तुंगभद्रा नदी के तट पर स्थित था और इसकी राजधानी हम्पी जो थी वो तुंगभद्रा नदी के तट पर स्थित थी। दोस्तों विजयनगर साम्राज्य की स्थापना हरिहर और बुक्का नामक दो भाइयों ने 1336 में विद्वान माधव विद्यारण्य के सहयोग से किया था।
अगला प्रश्न है दोस्तों, किस स्थान के खंडहर विजयनगर की प्राचीन राजधानी का प्रतिनिधित्व करते हैं? तो सही उत्तर है हम्पी। हम्पी के खंडहर वर्तमान उत्तरी कर्नाटक में स्थित हैं, जो विजयनगर साम्राज्य की प्राचीन राजधानी का प्रतिनिधित्व करते हैं और हम्पी को यूनेस्को की विश्व विरासत स्थलों की सूची में भी शामिल किया गया है। अगला प्रश्न है, दक्षिण भारत के विजयनगर राज्य के प्रमुख प्रतिद्वंदी के कहाँ के सुल्तान थे? तो सही उत्तर है बहमनी के सुल्तान। दोस्तों, दक्षिण भारत में विजयनगर राज्य के मुख्य प्रतिद्वंदी बहमनी राज्य के सुल्तान थे। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, विदेशी यात्रियों से संबंधित है। निकोलो कोंटी एक यात्री जो विजयनगर आया था, वह कहाँ का निवासी था? तो सही उत्तर है निकोलो कोंटी इटली का निवासी था, जो कि वेनिस, जो इटली का एक प्रदेश है, वहाँ का निवासी था। और इस इस समय, जिस समय निकोलो कोंटी भारत यात्रा पर आया था, उस समय उसका शासक देवराय प्रथम था। अगला प्रश्न है, किस यात्री ने अपनी पुस्तक में विजयनगर में प्रचलित सती प्रथा, जो सती प्रथा थी दोस्तों, सती प्रथा का उसने उल्लेख किया है? तो सही उत्तर है निकोलो कोंटी। निकोलो कोंटी ने दोस्तों सती प्रथा का उल्लेख किया है, लेकिन माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड ने प्रारंभिक कुंजी में इसको निकोलो कोंटी माना था, बाद में इसको उपर्युक्त में से कोई नहीं माना है, लेकिन सही उत्तर निकोलो कोंटी ही है। अगला प्रश्न है दोस्तों, अब्दुल रज्जाक जो है वो यात्री था कहाँ का? तो सही उत्तर है फारसी यात्री था, फारस का यात्री था अब्दुल रज्जाक। अब्दुल रज्जाक फारस का यात्री था, ये फारस के शासक सुल्तान शाहरुख के दरबार में था। अगला प्रश्न देखते हैं, कौन से तिमुरिद राजदूत ने विजयनगर साम्राज्य का भ्रमण किया था? तो सही उत्तर है दोस्तों अब्दुल रज्जाक। अब्दुल रज्जाक तिमुरिद राजदूत था, इसने विजयनगर साम्राज्य का भ्रमण किया था। किस राजा के शासनकाल में मुस्लिम यात्री अब्दुल रज्जाक विजयनगर आया था? तो सही उत्तर है देवराय द्वितीय। उसके देवराय द्वितीय के शासनकाल में अब्दुल रज्जाक एक फारसी यात्री था जो कि विजयनगर आया था। वह कौन सा मुस्लिम यात्री था जो विजयनगर राज दरबार में आया? तो सही उत्तर है अब्दुल रज्जाक। अगला प्रश्न है कि इसके दरबार में अब्दुल रज्जाक मिर्जा शाहरुख के दूत के रूप में आया था? तो आप जानते हैं दोस्तों देवराय द्वितीय। देवराय द्वितीय के दरबार में अब्दुल रज्जाक शाहरुख के राजदूत के रूप में विजयनगर आया था। अगला प्रश्न देखते हैं कि तालीकोटा का युद्ध जो 1565 में लड़ा गया था विजयनगर के विरुद्ध दक्षिण की किस एक शक्ति ने इसमें भाग नहीं लिया था? तो सही उत्तर है बरार। दोस्तों तालीकोटा का युद्ध जो 1565 में विजयनगर के विरुद्ध भाग ली हुआ था, उसमें दक्षिण की बरार शक्ति ने भाग नहीं लिया था। और तालीकोटा का प्रसिद्ध युद्ध बहमनी राज्यों की संयुक्त सेनाओं ने विजयनगर को पराजित किया था और इस संयुक्त सेना में केवल बरार शामिल नहीं था।
अगला प्रश्न है, तालीकोटा का युद्ध कब हुआ था? तो सही उत्तर है पंद्रह सौ पैंसठ। याद रखिएगा पंद्रह सौ पैंसठ में तालीकोटा का प्रसिद्ध युद्ध हुआ था। अगला प्रश्न सूची एक का सूची दो से सुमेलन कराना है। तो यहाँ पर देखिए, संगम वंश के शासक जो देवराय प्रथम रहे दोस्तों, देवराय प्रथम ये संगम वंश के प्रमुख शासक थे और अमुक्त माल्यद कृष्ण देवराय की रचना है। यहाँ पर देखिए कैसे हमको मिलान कराना है। तो देखिए, सदाशिव ये तालीकोटा के युद्ध से संबंधित हैं, संगम वंश देवराय प्रथम, राम राय जो थे ये अरविदु वंश और अमुक्त माल्यद ये कृष्ण देवराय की रचना है। तो सही उत्तर आपका हो जाएगा ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है दोस्तों, देखिए विजयनगर साम्राज्य में भूमि राजस्व को क्या कहा जाता था? तो सही उत्तर है शिष्ट। दोस्तों भूमि जो है विजयनगर साम्राज्य में आय का मुख्य स्रोत था, जिसको कि शिष्ट कहा जाता था, और लगान वसूली का विभाग अठावने कहा जाता था। अगला प्रश्न है, किस विजयनगर शासक ने बहमनी सुल्तान फिरोज शाह से हारने के बाद अपनी पुत्री का विवाह उससे करना स्वीकार किया था? तो ये था देवराय प्रथम। दोस्तों बहमनी शासक फिरोज शाह ने विजयनगर पर आक्रमण किया था, जिसमें देवराय प्रथम पराजित हुआ था। दोनों के मध्य एक संधि हुई, जिसके अनुसार देवराय प्रथम ने अपनी पुत्री का विवाह फिरोज शाह के साथ किया और बांकापुर दहेज में दिया था। अगला प्रश्न है दोस्तों, नानकार क्या होता था? तो आप जानते हैं नानकार एक कर मुक्त भूमि होती थी। ये एक फारसी शब्द है और इसका अर्थ जो होता है एक प्रकार से माफ़ी, तो ये एक कर भू, कर मुक्त भूमि होती थी। अगला प्रश्न है, कृष्णदेव राय ने क्या किया था? तो सही उत्तर है उड़ीसा के राजा को पराजित किया था। कृष्णदेव राय ने उड़ीसा के गजपति सेनाओं की चार युद्धों में पराजित किया और उदयगिरी और कोंडापल्ली के दुर्ग पर अधिकार कर लिया था। अगला प्रश्न है दोस्तों, थोड़ा सा अतिरिक्त जानकारी, कृष्णदेव राय ने संस्कृत में जाम्बवती कल्याणम और उषा परिणय की रचना की थी और हासपेट नामक नगर अपनी पत्नी की स्मृति में बसाया था। अगला प्रश्न है दोस्तों, विजयनगर साम्राज्य में निम्नलिखित में से किस वस्तु का बड़ी मात्रा में निर्यात किया जाता था? तो यहाँ से काली मिर्च का निर्यात किया जाता था। इसके अलावा कपड़ा, चावल, शोरा, अदरक, मसाले और इत्र का भी निर्यात, लेकिन काली मिर्च का अत्यधिक मात्रा में निर्यात किया जाता था। अगला प्रश्न है दोस्तों, शायण ने वेदों पर अपनी टीका किस भाषा में लिखी है? तो ये है संस्कृत भाषा। बुक्का प्रथम के संरक्षण में सायण के नेतृत्व में विद्वानों के एक मंडल ने चारों वेदों की संहिता और अनेक ब्राह्मण ग्रंथों और आरण्यकों पर संस्कृत भाषा में भाष्य या टीका लिखी है। अगला प्रश्न है दोस्तों, प्रसिद्ध वेदज्ञ सायण जिन्होंने वैदिक ग्रंथों पर टीकाएं लिखी किस राज्य को अलंकृत करते थे? आपको बताना है। तो सही उत्तर है विजयनगर। सायण जो थे ये वैदिक ग्रंथों पर टीकाएं लिखने वाले ये विजयनगर राज्य से संबंधित थे।
अगला प्रश्न है कि वैदिक साहित्य के प्रसिद्ध टीकाकार सायण किस काल से संबंधित थे, आपको बताना है। तो सही उत्तर है दोस्तों, सायण जो है ये विजयनगर साम्राज्य के शासनकाल से संबंधित थे। अगला प्रश्न है, वह कौन सा मुस्लिम यात्री था जो विजयनगर के राज दरबार में आया था? तो आप जानते हैं कि विजयनगर के राज दरबार में आने वाला फारसी यात्री अब्दुल रज्जाक था और ये कालीकट के जमोरिन के यहाँ शाहरुख का दूत बनकर आया था। अब्दुल रज्जाक ने चौदह सौ बयालीस तिरालीस में देवराय द्वितीय के शासनकाल में विजयनगर की यात्रा की थी और विजयनगर शहर के अद्भुत रूप और वैभव से आश्चर्यचकित होकर कहा, मैंने पूरे विश्व में इसके समान दूसरा शहर न देखा है न सुना है। यह इस प्रकार बना हुआ है कि एक के भीतर इसमें सात परकोटे हैं। अगला प्रश्न है, मध्यकाल में कश्मीर का सबसे महान सुल्तान कौन था जिसे बुधशाह भी पुकारा जाता है? तो सही उत्तर है जैनुल आबदीन। दोस्तों, मध्यकाल में कश्मीर का सबसे महान सुल्तान जैनुल आबदीन था और उसकी धार्मिक सहिष्णुता की नीति के चलते उसे बुधशाह यानी महान सुल्तान की उपाधि मिली थी। ये कश्मीर का लोकप्रिय शासक था जिसे कश्मीर का अकबर भी कहा जाता था। अगला प्रश्न है, उत्तर बंगाल की अदीना मस्जिद का निर्माण हुआ था? तो सही उत्तर है उत्तर भारत की अदीना मस्जिद का निर्माण दोस्तों सिकंदर शाह द्वारा कराया गया था। बंगाल में पांडुआ की अदीना मस्जिद का निर्माण तेरह सौ चौंसठ के लगभग सुल्तान सिकंदर शाह ने करवाया था। दोस्तों देखिए, पंडुआ में एक लखा मकबरा जलालुद्दीन मोहम्मद शाह का मकबरा था, जबकि अदीना मस्जिद सुल्तान सिकंदर शाह द्वारा बनवाई गई थी। अगला प्रश्न है देखिए कि ये दोस्तों अगला प्रश्न जो है बहुत ही महत्वपूर्ण है कि हुसैन शाह के शासनकाल में श्रीमद् भागवत का बंगला भाषा में अनुवाद करने वाले व्यक्ति कौन थे? तो सही उत्तर है मालाधार बसु। दोस्तों हुसैन शाह के शासनकाल में श्रीमद् भागवत का बंगला भाषा में अनुवाद मालाधार बसु ने किया था और इन्होंने भागवत पुराण का श्री कृष्ण विजय नाम से संस्कृत में अनुवाद भी किया था। अगला प्रश्न है, शिराज ऑफ द ईस्ट किस शहर को कहा जाता था? तो दोस्तों सिराज ऑफ द ईस्ट जौनपुर को कहा जाता था। दोस्तों सिराज हिंद या Siraj of the East Ibrahim Sharqi जो 1402 से 1436 में जौनपुर के सरकी वंश का सबसे महान शासक था, वह विद्या और कला का प्रेमी था। उसके शासनकाल में एक नई शैली जिसको सरकी शैली कहा जाता है, इसका उदय हुआ और इस शैली में साधारण प्रकार की मीनारें हटा दी गईं और हिंदू प्रभाव हिंदू प्रभाव के चिन्ह झलकने लगे। उसने स्वयं को सिराजे हिंद की उपाधि धारण की और जौनपुर को सिराजे हिंद भी कहा जाता था मध्यकाल में। अगला प्रश्न है, साबरमती नदी के बाएं तट के स्थित अहमदाबाद शहर किसके द्वारा बसाया गया था? तो सही उत्तर है अहमद शाह। दोस्तों अहमदाबाद शहर की स्थापना अहमद शाह प्रथम ने की थी।
और इसी प्रकार आपको बताना है जयपुर शहर का संस्थापक कौन था, तो सही उत्तर है सवाई राजा जयसिंह। जयपुर का संस्थापक राजा सवाई जयसिंह था और 18वीं शताब्दी का सबसे श्रेष्ठ राजपूत शासक अजमेर का सवाई जयसिंह था। वो प्रसिद्ध खगोल शास्त्री भी था। उसने दिल्ली, जयपुर, उज्जैन, वाराणसी और मथुरा यानी पांच जगहों पर इसने आधुनिक वेधशालाओं का निर्माण कराया था। और जिज मोहम्मद सफ़ी नाम से साड़ियों का एक ऐसा सेट तैयार किया जिसे खगोल शास्त्र संबंधी पर्यवेक्षण में मदद मिलती थी। और मुगल शासक जहांदार शाह ने सवाई जय सिंह को मिर्जा की उपाधि के साथ मालवा का सूबेदार बनाया था। अगला प्रश्न और इस सीरीज यानी इस वीडियो का आखिरी प्रश्न है कि कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है। होयसल बल्लाल द्वितीय ये सही सुमेलित है, पांड्य मारबर्मन सही सुमेलित है, यादव रुद्र प्रथम ये सही सुमेलित नहीं है और काकतीय गणपति ये सही सुमेलित है। दोस्तों रुद्र प्रथम देवगिरी के यादव वंश से संबंधित नहीं है, से सभी विकल्प सही हैं। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। इसमें आपने देखिए मध्यकालीन क्षेत्रीय राज्यों से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को सॉल्व किया जो आपके आगामी Tgt pgt परीक्षा, government inter college, government degree college, LT grade तथा NET-JRF इतिहास के लिए बहुत ही उपयोगी तथा महत्वपूर्ण है। इसके कुछ प्रश्न दोस्तों सामान्य अध्ययन की दृष्टि से भी महत्वपूर्ण हैं, तो आप इन प्रश्नों को तैयार कर लीजिएगा। वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan For Civil Services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।